बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो एवरीवन। programming सीखने के बाद भी हमें एरर्स क्यों मिलती है? लॉजिक क्लिक क्यों नहीं हो पाता? और कोड भी याद नहीं रहता? इसी टॉपिक पर मैं बात करने वाला हूँ और मैं आपको ये भी बताऊँगा कि आप अपनी coding skills किस तरह से इंप्रूव कर सकते हो और मैं आपको तीन स्टेप्स बताने वाला हूँ जिन्हें फॉलो करके आप coding में चैंपियन बन सकते हो। तो देखिए, अक्सर स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि जब वो coding सीख रहे होते हैं उस वक्त एक टॉपिक ठीक से क्लियर नहीं हो पाता कि वो नेक्स्ट टॉपिक पर चले जाते हैं। तो वहाँ पर होता यह है कि आपके कुछ ना कुछ कॉन्सेप्ट है वो अधूरे रह जाते हैं। तो ये गलती आपको कभी नहीं करनी, जल्दबाजी में कभी नहीं सीखना। मैं आपको जो स्टेप्स बता रहा हूँ आपको वो स्टेप्स फॉलो करने हैं और फिर आप देखो कि आप किस तरह से coding में मास्टर बन जाओगे। और ये सभी स्टेप्स मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ जो मैंने फॉलो किए थे जब मैं coding सीख रहा था। तो देखिए, स्टेप नंबर वन, आपको क्या करना है कि जो भी लैंग्वेज आप सीख रहे हो, C, C plus plus, Java, Python, जो भी लैंग्वेज, उन लैंग्वेज में जितने भी टॉपिक्स है आपको उन सभी टॉपिक्स की एक लिस्ट बना लेनी है। अब लिस्ट कहाँ से मिलेगी? सिंपल है, गूगल को ओपन करो और लिखो W three school. W three school की वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है और जो भी लैंग्वेज आप सीख रहे हो उसको आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लोगे तो यहाँ पर आपको उस लैंग्वेज की एक लिस्ट मिल जाएगी। आप क्या करोगे कि यहाँ पर जितने भी टॉपिक्स हैं उनको अपनी नोट में लिख लोगे और एक कंप्लीट लिस्ट तैयार कर लोगे। ठीक है, आपने नोट्स में लिख लिया, लिस्ट तैयार हो गई। अब इस तरह से पढ़ोगे कि जब तक वो क्लियर नहीं हो जाता नेक्स्ट टॉपिक पर नहीं जाना। तो आपको क्या करना है कि इसमें जितने भी टॉपिक्स हैं सभी टॉपिक्स पर आपको 10-10 प्रोग्राम्स बनाने हैं। आप चाहो तो ज्यादा भी बना सकते हो, लेकिन मिनिमम आपको 10 तो प्रोग्राम बनाने ही है। फॉर एग्जाम्पल, आपने लिस्ट के अंदर से पढ़ा फंक्शन का टॉपिक, तो फंक्शंस पढ़ने के लिए आप यूट्यूब पे वीडियोस देखोगे और उस वीडियो को देखने के बाद आप इस तरह से कोड लिखोगे जिसके अंदर फंक्शन का यूज हो रहा हो, और ऐसे आप 10 प्रोग्राम्स बनाओगे। अब जरा आप सोचो कि आपने सभी टॉपिक्स पर 10-10 प्रोग्राम्स बनाए, मतलब कि उस लैंग्वेज के कॉन्सेप्ट्स आपको अच्छे से क्लियर हो जाएंगे क्योंकि आपने उस लैंग्वेज के सभी टॉपिक्स पर 10-10 प्रोग्राम्स जो बनाए हैं। ठीक है, तो मैंने आपको स्टेप नंबर वन बताया, टॉपिक्स को लिस्ट आउट करो और सभी टॉपिक्स पर 10-10 प्रोग्राम्स बनाओ, और जब तक एक टॉपिक ठीक से क्लियर नहीं होता आपको नेक्स्ट टॉपिक पर नहीं जाना और जल्दबाजी में coding बिल्कुल भी नहीं सीखनी। अगर जल्दबाजी में सीखोगे तो coding के कॉन्सेप्ट्स अधूरे रह जाएंगे और सीखने का मजा भी नहीं आएगा। तो ये था स्टेप वन। तो अब मैं आपको बता रहा हूँ स्टेप टू। स्टेप टू में आपको क्या करना है, क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। देखिए, अगर आप coding को अच्छे से सीखना चाहते हो तो आपको डेली प्रैक्टिस करनी होगी। ऐसा नहीं कि आपने एक दिन 10 प्रोग्राम्स बना लिए फिर आप 10 दिन के बाद दूसरे 10 प्रोग्राम्स बनाओगे, इस तरह से काम नहीं चलेगा। आपको हर रोज प्रैक्टिस करनी होगी। तो स्टेप टू है क्वेश्चंस को सॉल्व करो। अब कहाँ से सॉल्व करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन याद रखो अगर आपने इन क्वेश्चंस को उस तरह से सॉल्व किया जो मैं बता रहा हूँ तो फ्यूचर में आपकी coding skills अलग ही लेवल पर होगी। तो क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आप फिर से गूगल ओपन करो और उस programming लैंग्वेज का नाम टाइप करो जो आप सीख रहे हो। फॉर एग्जाम्पल, आप टाइप करोगे पाइथन और इसके बाद आप लिखोगे डब्ल्यू थ्री रिसोर्स सॉल्यूशन। अब डब्ल्यू थ्री रिसोर्स की वेबसाइट पर आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे विथ सॉल्यूशन। आप इनकी वेबसाइट की लिंक को ओपन करोगे और इसमें जितने भी क्वेश्चंस हैं आप इनको अच्छे से देखोगे, फिर सॉल्व करने की कोशिश करोगे। अगर कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं होता तो वहां पर सॉल्यूशन भी दिया हुआ है। आपको क्या करना है कि एक दिन में सिर्फ चार क्वेश्चंस को सॉल्व करने हैं, ना कम ना ज्यादा, सिर्फ चार क्वेश्चन को सॉल्व करने हैं। अगर आप एक दिन में चार क्वेश्चंस को सॉल्व करते हो यहाँ से, इसका मतलब है कि आप 60 डेज के बाद वो बंदे होंगे जिसने 240 क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे। तो ये 240 क्वेश्चंस प्लस स्टेप वन वाले हर टॉपिक के 10-10 क्वेश्चंस को सॉल्व, तो कुल मिलाकर आपने साढ़े चार सौ से 500 के बीच में क्वेश्चंस को सॉल्व कर दिए होंगे। अब आप समझ सकते हो कि जो बंदा 400 से 500 क्वेश्चंस को सॉल्व करेगा उसका लेवल क्या होगा। लेकिन मैं फिर बता रहा हूं आपको, ये क्वेश्चंस जल्दबाजी में सॉल्व नहीं करने। क्वेश्चंस को पढ़ो, समझो और फिर उसको कंप्यूटर पे सॉल्व करो। तो स्टेप वन में मैंने आपको बताया डब्ल्यू थ्री स्कूल वाली वेबसाइट जहां से आप टॉपिक्स लिखोगे। स्टेप टू में मैंने आपको बताया डब्ल्यू थ्री रिसोर्स जहां पर आप क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे। तो जब तक आपके ये दो स्टेप्स कंप्लीट होंगे उस वक्त तक आपने 400 से 500 क्वेश्चंस को सॉल्व कर दिए होंगे। अब है स्टेप थ्री, बहुत ही इंपॉर्टेंट, प्रोजेक्ट्स। देखिए, programming लैंग्वेज सीखने के बाद अगर आप प्रोजेक्ट्स नहीं बनाओगे तो programming लैंग्वेज सीखने का कोई मतलब ही नहीं बनता। प्रोजेक्ट्स बनाओ, शुरुआत में आपको छोटे-छोटे प्रोजेक्ट्स बनाने हैं, फिर धीरे-धीरे आपको फ्यूचर में अपना लेवल इंक्रीज करना है, लेकिन प्रोजेक्ट्स मीनिंगफुल होने चाहिए और यही प्रोजेक्ट्स आपके इंटरव्यू में भी काम आएंगे। तो ये तो मैंने आपको कुछ टेक्निकल पॉइंट्स बता दिए, लेकिन इसके अलावा आपको क्या करना है कि ऐसे बच्चों के साथ कांटेक्ट ज़्यादा रखना है जो coding सीख रहे हैं, उन बच्चों के क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। और अगर आपको कोई डाउट है तो आप खुद भी उनको कोई क्वेश्चंस पूछ सकते हो। देखिए, जब तक आप क्वेश्चन नहीं पूछोगे आपके डाउट्स क्लियर नहीं होंगे। तो क्वेश्चन पूछने में शर्माना नहीं है, क्वेश्चन पूछ लेना है जो भी आपको नहीं आता। आपके कॉलेज के प्रोफेसर से पूछो, बार बार पूछो जब तक कि वो सॉल्व नहीं होता। अपनी कॉलेज में डेवलपर्स का एक ग्रुप बना लो, सब मिल के साथ में सीखो और एक दूसरे के क्वेश्चन को सॉल्व करो, क्योंकि आपके फ्रेंड्स जो आपके क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और उनसे आपको जो सीखने को मिलेगा शायद वो आपको किसी भी किताब में सीखने को ना मिले। ठीक है, तो इस तरह के कॉन्टेक्ट्स बनाने हैं। और अगर आप टाइम टेबल बनाना चाहते हो तो वो भी अच्छी बात है, आप टाइम टेबल भी बना सकते हो। और अगर टाइम टेबल बनाने के बाद अगर आपसे टाइम टेबल फॉलो नहीं होता तो मैं आपको मेरा आइडिया बताता हूँ। तो देखिए, मेरे टाइम टेबल का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। मैं क्या करता था कि रात को सोने से पहले इस डायरी में वो टॉपिक्स, वो क्वेश्चंस लिख लेता था जो मुझे दूसरे दिन सॉल्व करने हैं। अब वो दूसरे दिन मैं कभी भी किसी भी वक्त कर सकता हूँ, लेकिन अगर उस क्वेश्चंस को मैंने इस डायरी में लिखा, उसका मतलब है कि अब कुछ भी हो जाए उसको सॉल्व करना है, मतलब करना है। तो मुझसे टाइम टेबल ठीक तरह से फॉलो नहीं हो पाता। इस वजह से मैं क्या करता हूँ कि जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है उनको रात को सोने से पहले इस डायरी में लिख लेता हूँ और दूसरे दिन मैं उनको फॉलो करता हूँ। और जैसे जैसे क्वेश्चन सॉल्व होते जाते हैं मैं उनको टिक कर लेता हूँ। तो मैं इस तरह से coding करता हूँ।
अब जो स्टूडेंट्स इस चैनल को फॉलो करते हैं और इसके वीडियोस देखते हैं उनके लिए एक अनाउंसमेंट है।
बहुत जल्द मैं इस चैनल पर सी लैंग्वेज का एक कंप्लीट कोर्स लॉन्च करने वाला हूं, जिसमें आपको सी लैंग्वेज बिल्कुल ज़ीरो से एडवांस तक पढ़ाया जाएगा और आपके सी programming के सारे डाउट्स भी अच्छे से क्लियर करवाए जाएंगे। अभी सी programming के वीडियोस का काम चल रहा है, लेकिन बस कुछ दिनों के बाद वो लॉन्च हो जाएगा। ये कोर्स मैंने बहुत मेहनत से बनाया है और मेरा सारा coding का एक्सपीरियंस मैंने इस सी programming के कोर्स में डाल दिया है, जो कुछ दिन में लॉन्च होने वाला है। तो अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हो, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस चैनल को शेयर कर सकते हो। और अगर आपको इस वीडियो में परफेक्शन लगी हो तो आप इस वीडियो को भी लाइक कर सकते हो। और यहाँ पर इस चैनल में ये जो प्लेलिस्ट है आप इनको एक्सेस कीजिए, इसमें बहुत कुछ है। तो मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित होगी। जो स्टेप्स मैंने आपको बताई वो स्टेप आपको फॉलो करने हैं, डेली प्रैक्टिस करनी है। देखिए, एक दिन coding कर लेने से आप coding में मास्टर नहीं बन सकते, आपको बहुत मेहनत करनी होगी, तब जाके दो तीन साल के बाद एक वक्त ऐसा आएगा कि आप जिस तरह से सोच सकते हो उस तरह से आप सॉफ्टवेयर बना सकते हो, यानी कि आप जैसा चाहे वैसा सॉफ्टवेयर बना सकते हो। लेकिन इसके लिए मेहनत भी तो ज़रूरी है ना। तो अच्छे से मेहनत करना और डेली प्रैक्टिस करना, ठीक है। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।